दिल्ली में एसिड अटेक का मामला सामने आया घटना बुदवार सुभा की है द्वार का जिले में युवक ने एक छात्रा पर तेजा फेक दिया पीडिता को इलाज की लिए सफर गंज अस्पताल में भरती कराये गया जोहां पीडिता का इलाज जारी है इस घटना का पासन के खिलाफ सडकों पर उतराई हैं इसी को लेकर फरीदबाद की सामाजिक संस्था मिशन जागरती ने स्कूली बच्चों के साथ मिलकर जागरुकता रैरी निकालते हुए एसिड अटेक और बलातकार जैसी घटनाओं को रोकने के लिए रैली निकाली जिसमें इस प्रजेक्ट के नमाद्यम से हम समर्थ सक्तिसाली और सक्षम बेठियां हम बनाना चाहते हैं समाज में जो कल एक ऐसिड अटेक हुआ या निर्व्या कहया रोजाना अखवारों में आते हैं अखवारों की शाही सूख नहीं पाती है और अगले दिन बातकार की खबर आ जात हैं उनको जल्दी से जल्दी सजा मिले अब बजारों में बिकना बंद नहीं हो पारा है जो अटेक हो रहे हैं आकि यूप कौन जिम्धार है इसके तीछे यह परशासन के जो अधिकारी है उनको सक्त निरणे लेना चाहिए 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 कि जो चीज अवैद है जो खु रिफ्तार कर लिया है पुलिस ने बताया कि यूपी ने मुख्य आरोपी सचिन से बात करने से मना कर दिया था जिसके बाद आरोपी ने अपने दोस्त के साथ मिलकर खौफनाक योजना बना ली के लिए ही माने है तो आईए लाल चश्मा घर और ठाईए मौके का भड़पूर फाइदा दिवाली में इस बार हम लोगों ने सबके लिए ब्रैंट्स में अब तो 50% डिसकाउंट किया है जितने भी अच्छे आपके ब्रैंड्स हैं रेबेन वो सबकुष में आप अगर आ